सब्सक्राइब फोर अवरी टाम नूव अपडेट्स एंड प्रेस बेल आइकन फोर होट नोटिफिकेशन नमस्कार दोस्तों बात कर रहे हैं नोक आट पॉंट 3 के बारे में जो कि एक 5G वर्जन अनौंस कर चुकिए दोस्तों इसे कंपनी स्नाप ड्रेगन 765C जो CPU 5G को सपो को मिलता है विडीओ करते हैं पूरी तरह से इसकी प्राइब करते हैं अलग से आपको याप MON को करते हैं तो दोस्तों कि रिज Barnes के बात लेते हैं इसकी इसकी स्पैसिगिंचन बेंचान्फरें錢 इसके इसकी प्यूर और MLED फुल HD प्लस डिस्प्ले मिलती है आपको जो की रिजोलिशन को जो काफी हाइली सपोर्ट करती है दोस्तों 20 रेशियो 9 का जो इसके रख सेप्ट रेटी हो यारे बेजल काफी कम की है काफी सुधार की आपकी बार नोक्या ने दूसरी कंपनीज को देखते हुए और दो दोस्तों स्नाप ड्रेकन 765 जी जो AIE चिपसेट है वो इसके दर दोस्तों या पर इंक्लूट किया गया इसके अंदर जो की 5G गेमिंग को मल्टी गिगाबीट स्पीड सी जोई सपोर्ट करता तो गेमिंग की विवस्था तो कूप अच्छे सी जोईस में आपर कर दी गई ह दोस्तों स्नाप ड्रेकन 765 जी के बारे में आपर कुछ और बता देता हूं दोस्तों यह स्पीड के उपर रन करता दोस्तों क्रायों जो 475 है वो इसके दर यूज किया गया आर्केटेक्ट्चर दोस्तों वही जो इसका भी रखा गया है दोस्तों एट्रेनों 620 GPU जो इसके अपर ले सकते हैं तो दो दो ओप्सन दोनों तरफ से आपको यहां पर मिल रही है दोस्तों सीम 4G के साथ यहां पर 5G को भी सपोर्ट करता पूरी तरह से आप इसका यूज कर सकते हैं या उप्योग कर सकते हैं दोस्तों इसके अंदर आंडुइड वैस सी 10 जो है प्रेलोड कर चुका है दोस्तों आगे बात करते हैं इसके कुछ मैन पीक्षर की तो पीछे कि तरफ आपको सर्कुलर डिजाइन के अंदर पूरा पूरा जो डिजाइन है वो काफी अच्छे से मिलेगा सर्कूरल डिजाइन के इंदर चार केमरा जोंगे और उसके बाहर की तरफ यहाँ पर है लाल्ज 2.8 जो यू आम सूपर फिक्सल साइज है उसको भी सपोर्ट करता है फ्रेंड्स अल्ट्रा वाइड एंगल जो कैमरा है यह 4K यूएच्डी वीडियो को भी रिकोड करता है दोस्तो आगे बात करेंगे दूसरे सेंसर की तो यहाँ पर पीछे की तरफ आपको तीसरा सेंसर 2 मेगा पिक्सल का एक डेप सेंसर मिलता जो की जियास से ओप्टिक्स को सपोर्ट करता है नि वोका वगिरा जो है इसी के साथ यह का मकेराइं दिया गया है तो सार नोकिया को मिलता जिस में बात करे दोस्तों इसके अदर ूको और पर्फोर्मेंस की कुछ और ने features की एगर camera में add किया नो किया तो अब की बार दोस्तों कमाल कर दिया है आप वीडियो editing को भी डायरेक्ट या पर support करा सकते हैं camera के साथ Hollywood style के अंदर या पर कुछ effects जो है यूज कर सकते हैं जैसे कि blue fair जो है एना मोफिक की वो वाला design जो कि आज कल Hollywood के अंदर मूवीज के अंदर यूज करते हैं साथ ही दोस्तों एक्शन cam mood भी जो है इंकलूट किया गया है camera option के अंदर दोस्तों USB Type-C port के साथ आपको Wi-Fi 5.0 Bluetooth 5.0 के साथ FM radio भी इसके अंदर देखने हो को मिलेगा दोस्तों अच्छी बात होती है अगर इसके अंदर fingerprint scanner और साथ ही जो है कुछ और features यहां पर दिये जाते हैं जैसी की NFC की इसमें कमी है fingerprint scanner जो है अभी तक पता नहीं है होगा की नहीं होगा लेकिन किसी भी प्रकार की जानकारी निकल के नहीं आई किसके अंदर fingerprint scanner होगा की नहीं अगर होगा तो इंडिस्प्ले आपर दिया जा सकता है 4500 mh की बैटरी के साथ आपको 18 वाट की जो है पार्ट चार्जिंग मिलेगी वायरलेस चार्जिंग की यहां पर कमी महसूस हो रही है दोस्तों प्राइस की बात कर लेते हैं दोस्तों इसकी प्राइस की बात करते हैं तो लगबग है फिलाल अनॉंस किया थो जून तक जो है इससे लोल्ड किया जा सकता है तो काफी कुछ इसस्प्रिशिक्स दोस्तों काफी कमाल की लेगी तो पिछले डिजाइन और पिछले स्मार्ट फोन्स जो की नोकिया के उनसे कंपेर इसे किया जाए त तक देखते हुए दोस्तों 10x तक जो आप आराम से जूम कर सकते हैं ऐसा भी Nokia का आपर कहना 64 Megapixel प्राइमरी कैमरा के साथ तो काफी कमाल की जो है एक की डिटेल्स निकाल कर ये कैमरा जो है देने वाला है तो देखते हैं दोस्तों आने के बाद क्या और कमाल जो इस कैमरा के स सब्सक्राइब कर लेगर आप नए है तो मिलते हैं और फ्रेस वीडियो में तब तक लिए जय हिंद और वन्दे मात्रम